हेलो दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज अपने बात करने वाले हैं Yes Bank की। तो Yes Bank के अंदर जो न्यूज़ है उसके चलते इसके अंदर काफ़ी जो है पॉजिटिव मूव जो है वो देखने को मिल रहा है। तो स्क्रीनर पर अपने जाते हैं और इस पर चेक करते हैं Yes Bank के अंदर जो न्यूज़ है, पहले तो अपने वो क्लियरिफाई कर लेते हैं। तो यहाँ यदि अपने डॉक्यूमेंट में जाएंगे तो नीचे ही नीचे, सबसे नीचे नीचे जो है यहाँ आपको इम्पोर्टेंट जो है न्यूज़ वो देखने को मिलेगी, जिसमें आपको करीब ये देखिए, ये जो है दो दिन पहले पाँच फरवरी को ये जो न्यूज़ थी, एचडीएफसी बैंक को क्या है nine point five percent Yes Bank के अंदर जो है स्टेक बाय करना था। इसके चलते Yes Bank के अंदर मूव जो है वो देखिए आप डेली चार्ट में देखेंगे छह फरवरी से इसके अंदर पॉजिटिव जो है अपसाइड देखने को मिल रही है। और आज के दिन जो हुआ है पहले तो वो देख लेते हैं। तो देखिए आज के दिन ये जो दो दिन लगातार तेजी आई थी उसके देख उसको देखते हुए आज क्या है एक पोज आया है। और यदि ये वापस से इस लेवल को जो कि आज का हाई है ये करीब 32.7 का है, इसको यदि ब्रेक करता है तो नेक्स्ट जो लेवल है वो कौन सा होने वाला है तो वो देख लेते हैं। और ये आपको बताने की जरूरत नहीं है कि क्वार्टरली जो Q3 का रिजल्ट जो था Yes Bank का वो भी क्या है काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। अभी यदि आप वीकली चार्ट के अंदर देखेंगे तो आपको क्या है यहाँ कुछ क्लेरिफिकेशन नहीं मिलेगा। अपने मंथली चार्ट में चलते हैं और उससे क्या है इसके अंदर लेवल निकालने की कोशिश करते हैं। तो देखिए ये जो मैंने लेवल निकाला है ये एक बार आपको दोबारा से बता देता हूँ। यहाँ मैंने किया है ये जो स्विंग है यहाँ से ये अपसाइड आई और यहाँ आने के बाद ये जो डाउनफॉल आया उसके चलते स्टॉक जो है यहाँ देखिए ये वाला जो प्राइस है ये तो इसने ब्रेक कर दिया। और नेक्स्ट जो लेवल बनता है Yes Bank के अंदर वो है आपका ये 37.4 का। और यहाँ यदि आप देखेंगे तो प्रीवियसली कोई मंथली के अंदर इससे ऊपर यदि आप देखेंगे, ये देखिए ये 50 ईएमए मंथली चार्ट के अंदर 50 ईएमए है जो कि 41 का है। लेकिन यदि इसको इस लेवल को आप वीकली चार्ट के अंदर देखेंगे तो यहाँ कहीं आपको ये देखिए ये जो ग्रीन लाइन आ रही है 38 का जो लेवल है ये 200 ईएमए है वीकली चार्ट के अंदर। तो यहाँ तक आपको अपसाइड जो है वो देखने को मिल सकती है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी यदि इस लेवल को ब्रेक भी करता है तो आपको नेक्स्ट जो लेवल है वो ये देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की ये जो छोटी सी कोशिश है वो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो यदि अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह के और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।